सभी CTET अभ्यर्थियों का एक बार फिर से हार्दिक अभिनंदन। आज हम लोग सोशल वालों के लिए जो है ये वीडियो लेके आए हैं और ये चौथा हमारा पेपर है। पहले 2011 का एक, 12 के दो और 13 का एक, फिर 14 के दो। इस तरीके से जितने पेपर हो रखे हैं सभी पे हम लाइन से चर्चा करेंगे। आज के पेपर में पेडागोगी के क्वेश्चन इन्होंने कम पूछे हैं और जीके में क्वेश्चन ज़्यादा पूछे हैं, तो उन्हीं सब पे आज हम लोग चर्चा करते हैं। आइए चलते हैं पहले प्रश्न की ओर। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है और शेयर करना है। पीडीएफ आपको चाहिए तो नीचे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया है, उससे आप कनेक्ट हो जाइए, आपको सारी पीडीएफ मिल जाएंगी। ठीक है, चलते हैं पहले प्रश्न की तरफ। आज का हमारा पहला प्रश्न है, अर्थशास्त्र के अनुसार मौर्य काल में उत्तर पश्चिम भारत खाली जगह के लिए प्रसिद्ध था। तो जो मौर्य काल है और मौर्य काल में जो उत्तर पश्चिम भारत है, यानी कि ऊपर का और पश्चिम साइड का, वो किस लिए प्रसिद्ध था? तो अर्थशास्त्र के अनुसार की अगर हम बात करें तो उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत जो है कंबल निर्माण के लिए प्रसिद्ध था और इन कंबलों को क्या कहा जाता था? भिंगीसी कहा जाता था। भिंगीसी, ये आपको विशिष्ट बात बता दें। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न संख्या दो, एम्फोरा क्या है? पहला ऑप्शन है इटली का सिक्का, दूसरा लाल चमकदार बर्तन, तीसरा लंबा एवं दोनों तरफ हत्ते लगा जार और चौथा है छिद्रयुक्त बर्तन। तो सही जवाब है कि एम्फोरा जो है एक जार था और वो लंबा था और उसके दोनों तरफ हत्ते लगे होते थे। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या तीन, रोमन साम्राज्य में काली मिर्च की इतनी मांग थी कि इसे खाली जगह के नाम से बुलाते थे। तो रोमन साम्राज्य में काली मिर्च को काला सोना कहा जाता था। रोमन लोगों द्वारा इसे अधिक प्रयोग में लाने के कारण ये यवन प्रिया भी कहा जाता था। काला सोना तो कहते थे, लेकिन यवन प्रिया नाम से भी इसको जाना जाता था। ठीक है, संख्या चार, रहट, चरखे, अग्नेय अस्त्रों का आविष्कार खाली जगह में हुआ। पहला प्राग ऐतिहासिक काल, दूसरा प्राचीन काल, तीसरा मध्यकाल, चौथा आधुनिक काल। तो रहट, चरखे और आग्नेय अस्त्रों का आविष्कार जो है मध्यकाल में हुआ, लगभग चौदहवीं पंद्रहवीं शताब्दी में। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अब हमारा प्रश्न संख्या पांच, निम्नलिखित में से किस दिल्ली के सुल्तान की प्रशंसा में एक संस्कृत प्रशस्ति पाया गया? पहला ऑप्शन इल्तुतमिश, दूसरा बलबन, तीसरे अलाउद्दीन खिलजी, चौथा फिरोज तुगलक। तो यहाँ पर जो सही जवाब है वो है खिलजी सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी की प्रशंसा में एक प्रशस्ति पत्र जोधपुर में पाया गया और इस जोधपुर शिलालेख के नाम से इसे जाना जाता है। ये शिलालेख संस्कृत भाषा में लिखा गया था और इसमें अलाउद्दीन खिलजी की विजय का वर्णन था। ठीक है, अब हमारा प्रश्न संख्या छः, हिरण्यगर्भ नामक अनुष्ठान किया जाता था। पहला है जब एक राजा किसी क्षेत्र को जीतता था। दूसरा विकल्प, राजा को क्षत्रिय घोषित करने के लिए चाहे वह जन्म से क्षत्रिय ना हो। तीसरा, हिरण का शिकार करने से पहले। चौथा, पुत्र के जन्म के लिए। जब राजा को क्षत्रिय घोषित करने के लिए चाहे वो जन्म से क्षत्रिय ना हो तो हिरण्य गर्भ नामक अनुष्ठान होता था। राष्ट्रकूट शासक दंती दुर्ग ने अपनी राजधानी उज्जैनी में हिरण्यगर्भ का अनुष्ठान किया था। तो राजा को क्षत्रिय घोषित करने के लिए चाहे वो जन्म से क्षत्रिय ना हो, और ऐसा करने वाला राष्ट्रकूट शासक था जिसका नाम था दंती दुर्ग, और उसने अपनी राजधानी उज्जैनी में हिरण्यगर्भ यज्ञ का अनुष्ठान किया था। फिर हमारा प्रश्न संख्या सात, चोल काल में व्यापारियों के संघ को क्या कहा जाता था? पहला है ग्रामम, दूसरा श्रेणी, तीसरा नगरम और चौथा सभा। चोल काल में जो व्यापारियों का संघ होता था उसे नगरम कहा जाता था, जबकि व्यापारियों के संगठन को श्रेणी कहा जाता था। तो यहाँ पर हमारा जो प्रश्न है चोल काल में कि व्यापारियों के संघ की बात कर रहा है, तो संघ को नगरम कहा जाता था, लेकिन संगठन को श्रेणी कहा जाता था। ठीक है, किसका संघ? व्यापारियों का, और व्यापारियों के संगठन को श्रेणी कहा जाता था। तो यहाँ पे हमारा जवाब जो होगा व्यापारियों का संघ। तो व्यापारियों के संघ को क्या कहेंगे हम? नगरम या श्रेणी। तो यहाँ पे बात कर रहा है व्यापारियों के संघ की, जिसे हम लोग नगरम कहेंगे। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। फिर हमारा प्रश्न है, नाथ साहित्य का संबंध है बंगाली से, असमी से, ओडिया से, मैथिली से। तो पहला नाथ साहित्य का जो संबंध है वो बंगाली भाषा से है। नाथ संप्रदाय से संबंधित साहित्य को नाथ साहित्य के नाम से जाना जाता है, और नाथ संप्रदाय की स्थापना नाथ संप्रदाय की स्थापना नाथ मुनि मत्स्येंद्र नाथ ने की थी। किस भाषा से है इसका संबंध? बंगाली से। और नाथ संप्रदाय की स्थापना मत्स्येंद्र नाथ ने की थी। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। फिर हमारा प्रश्न संख्या नौ, खान अब्दुल गफ्फार खान ने उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत में शक्तिशाली अहिंसक आंदोलन चलाया, जिसे खाली जगह के नाम से जाना जाता है। पहला है राम रहीम आंदोलन, दूसरा है खिलाफत आंदोलन, तीसरा है खुदाई खिदमतगार आंदोलन, चौथा है पख्तून आंदोलन। तो जो आंदोलन उन्होंने चलाया था, यह आंदोलन सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत में खान अब्दुल गफ्फार खान ने खुदाई खिदमतगार आंदोलन के नाम से चलाया था और इस आंदोलनकारियों के इस आंदोलन के आंदोलनकारियों को लाल कुर्ती दल के नाम से जाना जाता था। खुदाई खिदमतगार था और इस आंदोलन के आंदोलनकारियों को लाल कुर्ती दल के नाम से जाना जाता था। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न संख्या 10, कांग्रेस द्वारा पारित पूर्ण स्वराज उन्नीस सौ उनतीस के लिए संघर्ष की प्रस्तावना के बाद खाली जगह को स्वतंत्रता दिवस मनाया गया, कौन सी तारीख को? तो कांग्रेस लाहौर अधिवेशन जो है उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था। कांग्रेस का जो ये उन्नीस सौ उनतीस का अधिवेशन है ये लाहौर में हुआ था, रावी नदी के तट पर। और यहाँ पर जो है 26 जनवरी 1930 को स्वतंत्र दिवस मनाए जाने का निर्णय लिया गया। लेकिन बाद में जब भारत को आज़ादी 15 अगस्त को और पाकिस्तान को 14 अगस्त को मिली थी, तो इसके बाद हमारा संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को तैयार हो गया था। तो इस तारीख को महत्व देने के लिए हमारा संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया, ताकि ये तारीख इतिहास से भी संबंधित बनी रहे। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। फिर हमारा प्रश्न संख्या 11, बिग बियर एक उदाहरण है आकाशगंगा का, दूसरा नक्षत्र मंडल का, तीसरा तारे का, चौथा गैलेक्सी का। तो बिग बियर जो है नक्षत्र मंडल का उदाहरण है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अब हमारा प्रश्न संख्या 12, पृथ्वी से चंद्रमा का केवल एक ही भाग दिखाई पड़ता है, क्योंकि पहला चंद्रमा का दूसरा भाग केवल दिन के समय पृथ्वी की ओर होता है, दूसरा चंद्रमा का दूसरा भाग केवल अमावस्या को पृथ्वी की तरफ होता है, तीसरा चंद्रमा का पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाने में और अपने अक्ष में घूमने में बराबर समय लगता है, चौथा चंद्रमा को अपने अक्ष पर एक चक्कर लगाने में एक प्रकाश वर्ष का समय लगता है। सही जवाब है जो चंद्रमा का पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाने में और अपने अक्ष में परिभ्रमण और परिक्रमण, मैंने दो शब्दों को पिछले पेपर में बहुत कायदे से आपको बताया है, तो परिभ्रमण और परिचक्रण दोनों के बारे में हम बता चुके हैं और इसके लिए आप पिछले पेपर को देख सकते हैं। तो इसमें दोनों में बराबर समय होने के कारण पृथ्वी से चंद्रमा का केवल एक ही भाग दिखाई देता है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। फिर है प्रश्न संख्या 13, पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है। पहला है पश्चिम से पूर्व की ओर, दूसरा उत्तर से दक्षिण की ओर, तीसरा पूर्व से पश्चिम की ओर, चौथा दक्षिण से उत्तर की ओर। तो मैं आपको बता दूं कि पृथ्वी अपने अक्ष पर पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है और पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना पृथ्वी की घूर्णन गति कही जाती है और पृथ्वी अपने अक्ष पर 24 घंटे में एक चक्कर पूरा करती है, तो यानी पश्चिम से पूर्व तक। इन शॉर्ट हम ये भी कह सकते हैं कि एक ही ग्रह पर लोग उपलब्ध है और यहाँ पर पप्पू है और पप्पू पास हो गया, ये लाइन आपको याद रहेगी। तो प मतलब पश्चिम और पू मतलब पूरब। तो पप्पू जो है पृथ्वी पर है और पश्चिम से पूर्व की ओर पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है, जैसे जैसे हम पूर्वी गोलार्ध से पश्चिमी गोलार्ध की तरफ जाते हैं तो देशांतर रेखाओं का आकार पहला विकल्प है बढ़ता जाता है, दूसरा घटता जाता है, तीसरा समान रहता है, चौथा पहले बढ़ता है फिर घटता है। तो पूर्वी गोलार्ध से पश्चिमी गोलार्ध की जाने पर देशांतर रेखाओं का आकार समान रहता है, क्योंकि प्रत्येक देशांतर रेखा समान होती है और दो देशांतर रेखाओं के बीच 111 किलोमीटर की दूरी होती है। ठीक है, इसलिए देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी हमेशा समान रहती है, क्योंकि प्रत्येक देशांतर रेखाओं के बीच 111 किलोमीटर की दूरी है। ठीक है, अब हमारा प्रश्न संख्या 15, पृथ्वी दिन कहलाता है। पहला ऑप्शन, जितने समय तक सूर्य पृथ्वी पर एक विशेष स्थान पर चमकता है। दूसरा, ग्रीनविच का मानक समय। तीसरा, पृथ्वी द्वारा अपने अक्ष पर घूमने में लिया गया समय। चौथा, पृथ्वी द्वारा सूर्य के चारों ओर परिक्रमा में लिया गया समय। तो पृथ्वी द्वारा अपने अक्ष पर घूमने में लगा समय पृथ्वी का पृथ्वी दिन कहलाता है और इसमें 24 घंटे लगते हैं। बाकी आपको पता है पृथ्वी सूर्य का चक्कर तो 365 दिन में पूरा करती है, तो यहाँ उससे कोई संबंध नहीं होगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है, विषुव के दिन सूर्य की सीधी किरणें पड़ती है। विकल्प पहला कर्क रेखा पर, विकल्प दूसरा विषुवत रेखा पर, विकल्प तीसरा मकर रेखा पर, फिर चौथा आर्कटिक वृत्त पर। विषुव के दिन सूर्य की किरणें विषुवत रेखा पर सीधी पड़ती है और जब ये विषुवत रेखा पर सीधी पड़ती है तो 21 मार्च और 23 सितंबर को विषुव की स्थिति होती है। इस कारण 21 मार्च और 23 सितंबर को दोनों गोलार्ध में दिन और रात बराबर होते हैं। क्या 21 सितंबर, 21 मार्च 23 सितंबर, इन दोनों दिनों में दिन और रात बराबर होते हैं। ठीक है, यही सवाल आपसे पूछा जा सकता है क्योंकि इन दोनों दिन विषुव की स्थिति रहती है, यानी कि विषुवत रेखा पर जो सूर्य की किरणें हैं वो सीधी पड़ती है। ठीक है, 21 मार्च और 23 सितंबर दोनों दिन और रात बराबर होते हैं इस तारीख में। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है, अटलांटिक महासागर में अनेक पोताश्रय एवं पत्तन हैं क्योंकि पहला है संयुक्त राज्य अमेरिका एवं यूरोप के बीच भारी मात्रा में समुद्री व्यापार होता है। दूसरा, अटलांटिक महासागर में मत्स्य उद्योग विकसित है। तीसरा, अटलांटिक महासागर की तटरेखा अधिकतम तंदुरित है। और चौथा, अटलांटिक महासागर की तटरेखा अत्यधिक छिछली है। अगर हम बात करें पहले तो शब्द जो ये तंदुरित आ रहा है उसके बारे में, तो तंदुरित का मतलब होता है कटा फटा, और जहाँ कटा फटा होगा वहाँ पर जो है बंदरगाह और प्राकृतिक पोताश्रय ज़्यादा होंगे और ये बंदरगाह के लिए एक आदर्श स्थिति होती है। और मैंने आपको शायद एक बताया था जहाँ पर मत्स्य उद्योग वहाँ अधिक होता है जहाँ गर्म जलधारा और ठंडी जलधारा का मेल होता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है, दुनिया की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? विकल्प पहला हिमालय, दूसरा रॉकी, तीसरा एंडीज, चौथा आल्प्स। तो दुनिया की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला जो है एंडीज है और ये बहत्तर सौ किलोमीटर लंबी है। कितनी? बहत्तर सौ। अब हमारा प्रश्न है, भारत में उष्णकटिबंधीय वर्षा वन पाए जाते हैं। पहला ऑप्शन मध्य प्रदेश, दूसरा हिमाचल प्रदेश, तीसरा अंडमान निकोबार और चौथा राजस्थान। मैंने पीछे भी आपको बताया था ऐसे कौन से वन हैं जिसके बारे में हमने उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों की चर्चा की थी और बताया था कि ये वन अंडमान निकोबार द्वीप समूह में पाए जाते हैं। अब हमारे पास प्रश्न है, लौटते मानसून के समय आर्द्र पवनें बहती है। पहला घाटी से मैदान की ओर, दूसरा स्थल से समुद्र की ओर, तीसरा समुद्र से स्थल की ओर, चौथा पठार से मैदान की ओर। जब आपको पता है कि मानसून आता है तो समुद्र की ओर से उठकर आता है और जब जाएगा तो लौटता मानसून स्थल से समुद्र की ओर जाएगा, इसलिए इसे स्थल समीर भी कहते हैं, स्थलीय समीर।
अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे पृथ्वी के फेफड़े कहे जाते हैं? तो पहला ऑप्शन है ब्राजील के उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन, दूसरा मध्य अमेरिका उष्ण कटिबंधीय पर्णपाती वन, तीसरा चीन के शीतोष्ण सदाबहार वन, चौथा चिली के शीतोष्ण पर्णपाती वन। तो ब्राजील के उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन को पृथ्वी का फेफड़ा कहा जाता है, क्योंकि ये विषुवत रेखा पर स्थित होने के कारण घने और सदाबहार वन पाए जाते हैं जो अत्यधिक मात्रा में ऑक्सीजन का उत्सर्जन करते हैं। तो आपके पास और भी आ सकता है कि ये जो फेफड़े हैं या विषुवत रेखा पर ब्राज़ील के उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन कहाँ हैं, तो विषुवत रेखा पर है और विषुवत रेखा पर घने तथा सदाबहार वन पाए जाते हैं और सर्वाधिक ऑक्सीजन का उत्सर्जन भी यहाँ पर होता है। तो आपको ये भी पूछा जा सकता है सर्वाधिक उत्सर्जन कहाँ पे होता है ऑक्सीजन का, तो ब्राजील के उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों में होता है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अब हमारा प्रश्न है, विश्व का सबसे बड़ा नदी बेसिन कौन सा है? पहला है गंगा नदी बेसिन, दूसरा है नील नदी बेसिन, तीसरा है मिसिसिपी नदी बेसिन और चौथा है अमेजन नदी बेसिन। तो विश्व की सबसे बड़ी नदी बेसिन जो है वो अमेजन नदी बेसिन है। और अगर इसके बारे में हम आगे बात करें तो ये दक्षिण अमेरिका के ब्राज़ील देश में है और इसका अपवाह तंत्र सत्तर लाख पचास हजार वर्ग किलोमीटर है। सत्तर लाख पचास हजार वर्ग किलोमीटर। और कहाँ पर है? ब्राज़ील में है। और ब्राज़ील कहाँ है? दक्षिण अमेरिका में। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है, मलोका क्या है? पहला एक जनजाति, दूसरा एक प्रकार का घर, तीसरा एक प्रकार का वन्य पशु, चौथा मलक्का का निवासी। तो मैं आपको बता दूं, कोलंबिया जनजातियों द्वारा बनाया गया घर मलोका कहा जाता है। यह जनजाति उत्तर पूर्वी पेरू में निवास करती है। जैसे एक इग्लू का भी सवाल पूछा गया है कि बर्फ के घर कौन बनाते हैं, एस्किमो जनजाति जो है बर्फ के घर बनाती है। वैसे ही ये मलोका है जो कोलंबियन जनजातियां हैं वो इस प्रकार के घर बनाती है जिसे मलोका कहा जाता है। और ये उत्तर पूर्वी जो पेरू है उसमें निवास करती है।
अब हमारा प्रश्न है, संसाधनों का सतर्कतापूर्वक प्रयोग करना उन्हें नवीकरण के लिए समय देना कहलाता है। पहला संसाधन संरक्षण, दूसरा सतत पोषणीय विकास, तीसरा संसाधन प्रबंध, चौथा है विकास प्रबंधन। वो कह रहे हैं जो भी हमारे पास संसाधन हैं उनका हम सावधानी पूर्वक सतर्कतापूर्वक उपयोग करेंगे तो उनको जो बनने में, नए साधन बनने में जो टाइम लग रहा है उसके लिए क्या होगा। तो इसे हम कहते हैं प्रबंध। क्या कहते हैं? प्रबंध। और किसका प्रबंध? संसाधन का प्रबंध। अगर हम सतर्कतापूर्वक प्रयोग करते रहेंगे और इसके अंतर्गत हमारे लिए नए संसाधन उसी तरीके के तैयार होते रहेंगे, लेकिन हम अत्यधिक संसाधनों का दोहन करेंगे तो एक समय में संसाधन खत्म हो जाएंगे और उस समय तक नए संसाधन नहीं मिल पाएंगे। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न संख्या 25, रक्षक मेखला की एक विधि है। पहला जल संरक्षण की, मृदा निर्माण की, बागानी की, मृदा संरक्षण की। तो ये जो रक्षक मेखला है मृदा संरक्षण की विधि है। इस विधि में मृदा संरक्षित करने के लिए खेत में बॉर्डर एवं आड़ी तिरछी रेखाएं बनाई जाती है जिससे उनका बहाव नहीं होता है। तो ये किसकी विधि है? मृदा संरक्षण की विधि है। क्या किया जाता है? खेतों में बॉर्डर बना दी जाती है और इनमें आड़ी तिरछी रेखाएं खींच दी जाती है ताकि बारिश होने पर मृदा बह ना सके और इससे बहाव रुक जाता है। और इस तरीके से मृदा संरक्षण की विधि रक्षक मेखला कहलाती है। अब हमारा प्रश्न है, मध्य प्रदेश में स्थित भीमबेटका एक पूरा स्थल है। पिछली बार इसका रिवर्स क्वेश्चन पूछा गया था, पूरा पाषाण, नवपाषाण, महापाषाण, सूक्ष्म पाषाण। अब पूरा पाषाणिक स्थल जो है वो भीमबेटका है और भीमबेटका में शैल चित्रकला का अवशेष मिला था। ये क्वेश्चन के बारे में पिछले पेपर में हम लोगों ने चर्चा की थी, तब कहा था कौन सा स्थल पूरा पाषाण का है। ठीक है, ध्यान रखें सारे पेपर आपके पढ़े हुए भी काम आएंगे और उस पर हम लोग चर्चा कर रहे हैं तो उसके साइड वाले क्वेश्चन भी हमारे तैयार हो रहे हैं। ठीक है, अब हमारे पास प्रश्न संख्या सत्तीस सत्ताईस, ऋग्वेद काल में कौन से तीन देवता विशेषकर प्रमुख थे? मैं आपको बता दूं कि पहला तो ऑप्शन दिया है रुद्र, विष्णु तथा इंद्र, दूसरा अग्नि, इंद्र तथा सोम, तीसरा इंद्र, वरुण तथा रुद्र और चौथा अग्नि, इंद्र तथा विष्णु। अब अगर ऋग्वेद की अगर हम बात करें तो वहाँ इंद्र का नाम ऋग्वेद में ऋग्वेद में इंद्र का नाम ढाई सौ बार आया है। कितनी बार? ढाई सौ बार। और अग्नि की बात करें तो अग्नि का नाम अग्निदेव जिन्हें कहा गया है, इनका नाम 200 बार आया है। और सोम की बात करें तो इनका नाम 140 बार है। अब जिसका नाम ज़्यादा आया है यानी वही टॉप है। तो हमें ढूंढना है इंद्र, अग्नि और सोम। तो इंद्र, अग्नि और सोम इसमें कहाँ दिया गया है? इसके किसी ऑप्शन में इंद्र, अग्नि और सोम नहीं दिया गया है, लेकिन विशेषकर तीन देवताओं की जोड़ी में इन तीनों के नाम क्रमशः है और ये ऑप्शन में जब आएगा तो अग्नि, इंद्र और सोम, अब हम दूसरे ऑप्शन को लेंगे। अब ये भी आ सकता है सर्वाधिक किस देवता को ऋग्वेद में जोड़ दिया गया है, इंद्र। क्रम पूछेगा तो इंद्र, अग्नि और सोम अवरोही क्रम है, और आरोही में पूछेगा तो सोम, अग्नि और इंद्र हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। फिर प्रश्न संख्या 28, संस्कृत को जिस भाषा परिवार का हिस्सा माना जाता है उसे कहते हैं भारत आर्य, दूसरा भारत यूनान, तीसरा भारत यूरोप और चौथा है भारत अरब। सही जवाब है भारत यूरोप, और इसको कभी आपको भारोपीय परिवार के नाम से भी ये आपको शब्द मिल सकता है और इसको तोड़ने पे ये बनता है भारत और यूरोप। ठीक है, अगले प्रश्न की बात करते हैं। अब हमारा प्रश्न है, किस स्थान पर मृतक को प्रायः उत्तर की ओर सिर करके दफनाया जाता था? पहला इनाम गांव, दूसरा बुर्ज होम, तीसरा मेहरगढ़, चौथा भीमबेटका। अब ताम्र पाषाणिक स्थल की हम बात करें तो वो इनाम गांव महाराष्ट्र में स्थित है, जहाँ पे कब्र के हमें साक्ष्य मिले थे और जिसमें मृतक का सर दक्षिण की ओर था और उसके पैर नहीं, मृतक का सिर उत्तर की ओर था और पैर दक्षिण दिशा में थे। तो ये जो हमें अवशेष मिले वो मिले इनाम गांव महाराष्ट्र से। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। फिर हमारा प्रश्न संख्या 30, बुद्ध द्वारा लालसाओं एवं इच्छाओं की तृष्णा को निम्न में से क्या बताया गया? पहला पीपासा, दूसरा तृष्णा, तीसरा तन्हा, चौथा तीव्र इच्छा। और सही जवाब है तृष्णा। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अब हमारा प्रश्न संख्या 31, उत्पादों की ब्रांडिंग करने। पहला विकल्प इसकी बिक्री की ब्रांडिंग करने से है, दूसरा बाजार में उपलब्ध दूसरे उत्पादों से में से इसे भिन्न करता है, तीसरा उपभोक्ताओं को आकर्षक बनाता है, चौथा उपभोक्ताओं को खुदरा मूल्य पर छूट मिल जाती है। तो उत्पादों की जो ब्रांडिंग की जाती है वो इसलिए की जाती है कि बाजार में जो उपलब्ध दूसरे उत्पाद हैं वो इससे अलग दिखें। ठीक है, या दोनों में क्या अंतर है, या उस ब्रांड को बाजार में पहचान किया जा सके, इसके लिए उनकी ब्रांडिंग की जाती है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अब हमारा प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस खंड को अक्सर संविधान की अंतरात्मा कहा जाता है? पिछले राउंड में मैंने आपको बताया भी था, पहला नीति निदेशक तत्व, दूसरा है मौलिक अधिकारों से संबंधित खंड, तीसरा है अनुसूचित जाति जनजाति एवं अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए आरक्षण नीति से संबंधित, चौथा संविधान की प्रस्तावना। तो अंतरात्मा जो है संविधान की प्रस्तावना को कहा गया है। और मैंने आपको एक बात और भी बताई थी कि संविधान का अनुच्छेद 32 जो संवैधानिक उपचारों का अधिकार है, जिसे भीमराव अंबेडकर ने संविधान का क्या कहा था, ये आप पिछले पार्ट में देखेंगे तो यहाँ पे कमेंट भी कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन करेंगे नहीं, इतने बढ़िया लोग नहीं हैं। तो अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अब हमारा प्रश्न है, लोकसभा के लिए कितने सदस्य मनोनीत हो सकते हैं? तो मैं आपको बता दूं कि लोकसभा में अधिकतम सदस्य कितने, सबसे पहले तो वो है 550 अधिकतम, ठीक है। वर्तमान में कितने सदस्य हैं? वर्तमान में है 545, जिसमें से दो मनोनीत होते हैं राष्ट्रपति द्वारा और कुल हो जाते हैं 543 जिनका चुनाव होता है। अब अगर हम यहाँ पर राज्यसभा की भी बात करें तो राज्यसभा में 250 होते हैं, जिसमें वर्तमान में 245 है, जिसमें से 12 मनोनीत होते हैं और 233 इलेक्ट होते हैं। तो यहाँ पर देखो 12 भी दिया है, 2 भी दिया है, और ये भी आ सकता है कि संसद में कुल कितने मनोनीत किए जाते हैं, तो दोनों मिला के किए जाएंगे। सावधान रहें, प्रश्न को पूछने का तरीका बदल सकता है, ठीक है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अब हमारा प्रश्न है, न्यायाधीश किसी मुकदमे पर निर्णय देता है, पहला दलीलों के आधार पर, दूसरा दिए गए शुल्क के आधार पर, तीसरा सबूतों के आधार पर, चौथा पुलिस तहकीकात के आधार पर। तो इस प्रश्न को तो सभी जानते हैं, सबूतों के आधार पर। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अब हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस पंथ पर आदिवासी प्रभाव परिलक्षित होता है? पहला वेंकटेश्वर पंथ, दूसरा जगन्नाथ पंथ, तीसरा विश्वनाथ पंथ, चौथा अमरनाथ पंथ। तो आदिवासी प्रभाव जो सबसे ज़्यादा है वो जगन्नाथ पंथ पर दिखाई देता है। इस पंथ के लोग शिव के अनुयायी होते हैं। इनकी पूजा विधि में तंत्र मंत्र और बलि शामिल होते हैं, ठीक है। कौन से में? आपका जगन्नाथ में, ठीक है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं।
अब हमारा प्रश्न है, दस्त, पेचिस, हैजा जैसी बीमारियों को रोका जा सकता है। पहला है स्वास्थ्य शिक्षा द्वारा, दूसरा है बेहतर स्वास्थ्य सुविधाओं द्वारा, तीसरा है सुरक्षित पेयजल उपलब्ध कराकर, चौथा है सस्ती दवाइयाँ उपलब्ध कराकर। तो मैं आपको बता दूं, हैजा, पेचिस और दस्त ये सब होते हैं रोग जल के कारण। किसके कारण होते हैं? जल के कारण। अगर हम स्वस्थ और सुरक्षित जल पिएंगे तो हमें ये रोग कभी हो ही नहीं सकता, ठीक है, क्योंकि ये रोग दूषित जल के कारण होते हैं। तो यहाँ पर अगर हमें सुरक्षित पेयजल उपलब्ध हो जाए तो इस रोग से पीड़ित हम लोग नहीं होंगे। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अब हमारा प्रश्न है, सरकार एवं इसके कार्यों की चर्चा अक्सर अतिवादी विचारों की तरफ ले जाती है, अतः शिक्षक को चाहिए कि वो इस पर किसी वाद विवाद अथवा चर्चा से बचे। दूसरा, सरकार के तौर तरीकों की आलोचना करे। तीसरा, न्यायिक सक्रियता के लिए दलील दे। चौथा, उपदेशात्मक क्रियाओं की तुलना में अधिक वस्तुनिष्ठ अंतःक्रियाओं का आयोजन करे। और इससे जो है कि सरकार एवं इसके कार्यों की चर्चा अतिवादिता की ओर ले जाती है, तो इस समस्या के समाधान के लिए शिक्षा शिक्षक को उपदेशात्मक क्रियाओं की तुलना में अधिक से अधिक वस्तुनिष्ठ क्रियाओं का आयोजन किया जाना चाहिए, अर्थात विकल्प चार। अब हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस कारक के विद्यार्थी विद्यार्थियों, किशोर किशोरियों के व्यवहार एवं प्रवृत्ति पर असर के विषय में समाज विज्ञानियों के विचार सबसे अधिक विविधता लिए हुए हैं? पहला परिवार, दूसरा विद्यालय, तीसरा टेलीविजन, चौथा सहपाठी। तो सबसे ज़्यादा जो विविधताएं लाता है वो किशोर और किशोरियों में टीवी उत्पन्न करता है और कभी-कभी ये नकारात्मक भी कर सकता है, जिससे समाज विज्ञानियों को इस तरह की समस्याओं से निपटने के लिए संगोष्ठियों और सम्मेलनों का आयोजन करना पड़ता है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अब हमारा प्रश्न है, निम्न में से कौन सी सामाजिक विज्ञान की कक्षा में शिक्षार्थियों के शैक्षिक गतिविधियों पर बिताए गए समय को बढ़ाने के लिए सर्वोत्तम है? तो पहला है सप्ताह में तीन बार गृह कार्य देना, दूसरा है नए विषयों पर उन पर चर्चा करने से पहले सभी शिक्षार्थियों को अलग-अलग परियोजना देना, तीसरा रुचि बनाए रखने के लिए दिए जा रहे व्याख्यान में अधिक से अधिक नई सामग्री रखना, चौथा ठीक पाठ योजना व प्रत्येक गतिविधि के लिए नियत समय का पालन करना। तो देखो, नियत समय का पालन करना ये तो जब बच्चे को समझ में नहीं आएगा तो फायदा क्या होगा। वहाँ वो कह रहा है कि शैक्षिक गतिविधियों पर बिताए गए समय को बढ़ाने के लिए बिताए जाने वाले समय के लिए। तो यहाँ पर जो है नए विषय जो हमारे पास होंगे उन पर हम चर्चा करने से पहले शिक्षार्थियों को अलग अलग परियोजना दे सकते हैं, जिससे उनके अंतर्गत बदलाव नजर आएगा। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अब हमारा प्रश्न संख्या 40, एक छात्रा भारतीय सैनिकों द्वारा कारगिल युद्ध में झेली हुई कठिनाइयों के विषय में उत्सुक है और वह कुछ सैनिकों का इंटरव्यू लेती है जिन्होंने इस युद्ध में हिस्सा लिया। इन सैनिकों को निम्नलिखित में से क्या माना जा सकता है? तो मैंने आपको आंकड़ों से रिलेटेड पीछे भी सवाल बताया था, जिसमें पूछा गया था कि ये कैसे आंकड़े हैं। गौण यानी द्वितीयक है, दूसरा प्राथमिक है, तीसरा वास्तविक बयान वाले हैं, चौथा आंतरिक स्रोत है। तो आदमी बयान वाले में चला जाएगा, ये बयान नहीं है। मैंने आपसे कहा था जिन आंकड़ों को हम खुद एकत्रित करते हैं वो प्राथमिक होते हैं, ठीक है। जिनको किसी से कही हुई बात से या किसी किताब से, किसी गजट से उठाते हैं वो द्वितीयक आंकड़े होते हैं। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। <coughs> अब हमारा प्रश्न संख्या 41, शाहजहां द्वारा दीवाने आम बनवाने के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन उपयुक्त है? पहला है, प्रजा में संतोष बेहतर शासन में सहायता करता है। दूसरा, अपराध की दर को नियंत्रित करना आवश्यक है। तीसरा, ताजमहल का सफ़ेद संगमरमर शांति का प्रतीक है। और चौथा है, राजा का न्याय छोटे बड़े को एक समान मानता है। तो यहाँ पर जो है दीवाने आम सामान्य लोगों के विवादों, समस्याओं को समाधान करने के लिए शाहजहां द्वारा निर्मित किया गया था, ताकि बेहतर शासन के द्वारा प्रजा को संतुष्टि प्रदान की जा सके, ठीक है। और यहाँ का जो हमारा आंसर है पहला हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न संख्या 42, तमिलनाडु के चिंगलेपुट जिले में उत्तर मेरूर के शिलालेख में निर्धारित नियम के कारण निम्नलिखित में से कौन सभा का सदस्य नहीं बन सकते थे? पहला, जिनके अपने परिवार होते थे। दूसरा, वे जिन्होंने अपना हिसाब किताब नहीं दिया था। तीसरा, 35 से 70 वर्ष की आयु के लोग। चौथा, वेदों का ज्ञान रखने वाले लोग। तो यहाँ पर जो सदस्य नहीं बन सकते हैं वो थे जिन्होंने अपना हिसाब किताब नहीं दिया था, ठीक है। अगर हम बात करें तो पहला वहाँ था सदस्यों की आयु 65 से 70 वर्ष के बीच हो, दूसरा वेदों का ज्ञान रखता हो, तीसरा 1.5 एकड़ भूमि का स्वामी हो और चौथा उनका स्वयं का घर हो। इतनी शर्तें होती थी, ठीक है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य भारत ने उत्तरी भागों में गांव प्रमुख ग्राम भोजका के विषय में सत्य नहीं है? पहला, राजा ने उसको कभी राजा ने उसको कभी टैक्स एकत्र करने के लिए प्रयोग नहीं किया। दूसरा है, प्रायः उसके पास दास होते थे और वो भूमि पर खेती करने के लिए मजदूरों को लगाया करता था। वह प्रायः बड़ा भूस्वामी होता था। और चौथा है, उसको पद विरासत में मिलता था। तो यहाँ पर जो ग्राम भोज के विषय में कथन सत्य नहीं है, वो पहला ही सत्य नहीं है कि राजा ने उसकी कभी टैक्स एकत्रित करने के लिए प्रयोग नहीं किया। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब जो ये प्रश्न संख्या 41 से 60 तक है, ये टाइपिंग मिस्टेक हो गई है। उन्होंने पेपर 2018 के कुछ, 2013 और 2014 के कुछ क्वेश्चन ले लिए, तो अगले में आपके पेडागोगी के क्वेश्चन ज़्यादा होंगे। चलते हैं प्रश्न संख्या 44 पे। मृदा के कौन से गुण का निर्धारण जनक निर्धारण जनक चट्टान करती? पहला मृदा का जमाव, दूसरा रासायनिक गुण पारगम्यता एवं संरचना, तीसरा अपक्षय की दर और खाद मिट्टी, चौथा मृदा की मोटाई। तो यहाँ पर जो हमारा सही जवाब है वो है रासायनिक गुण, पारगम्यता और संरचना। इन चीज़ों का जनक चट्टान करती है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अब हमारा प्रश्न है, धरातल के निकट पाए जाने वाले खनिजों को साधारणतया खोद कर निकालने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? पहला ऑप्शन है विवृद्ध खान खनन, तीसरा है सिंटरन, ती, दूसरा सिंटरन और तीसरा उत्खनन और चौथा निस्तापन। तो इसको हम लोग उत्खनन कहते हैं, निकट गहराई में खोदने को। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है, दुनिया की प्राचीनतम चट्टानें निम्न में से कहाँ स्थित है? पहला है दक्षिण भारत, दूसरा हवाई द्वीप, तीसरा पश्चिम ऑस्ट्रेलिया, चौथा है दक्षिण अफ्रीका। तो सही जवाब है पश्चिम ऑस्ट्रेलिया। तो पश्चिम ऑस्ट्रेलिया नहीं, दक्षिण भारत होगा यहाँ पर सही जवाब। तो दक्षिण भारत में क्या है, पाई जाने वाली चट्टानें दुनिया की प्राचीनतम चट्टानें हैं, जिसे दक्कन का पठार कहा जाता है और इसका निर्माण ज्वालामुखी प्रक्रिया के दौरान निकलने वाले लावा से हुआ था। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है, कच्चे माल को अधिक मूल्यवान उत्पाद में बदलने वाली क्रिया को क्या कहा जाता है? पहला आर्थिक क्रिया, दूसरा तृतीयक क्रिया, तीसरा प्राथमिक क्रिया, चौथा द्वितीयक क्रिया। तो इसे कहा जाता है आर्थिक क्रिया। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न संख्या 48, अपेची और क्रो निम्नलिखित में से क्या है? पहला ऑप्शन अमेरिका के म्यूजिक बैंड, दूसरा पर्यावरण पर वृत्त चित्र, तीसरा उत्तरी अमेरिका के कबीले और चौथा कीनिया के धूमनतु। धूमनतु क्या होता है? धूमनतु कहते हैं खाना बदोश, खाना बदोश। ठीक है, इसको धूमनतु कहते हैं। हमारा यहाँ पे जवाब होगा उत्तरी अमेरिका के कबीले। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं।
अब हमारा प्रश्न है, निम्न में से कौन सा सनराइज उद्योग का एक उदाहरण है? पहला है कागज, दूसरा पटसन, तीसरा सूचना प्रौद्योगिकी, चौथा खाद्य तेल। और सही जवाब है सूचना एवं प्रौद्योगिकी। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अब हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र को विश्व का फल उद्यान कहा जाता है? पहला भूमध्यीय क्षेत्र, दूसरा ऑस्ट्रेलिया में क्वींसलैंड, तीसरा है दक्षिण अफ्रीका का ऑरेंज क्षेत्र और चौथा है भारत की कश्मीर घाटी। और सही जवाब है भूमध्यीय क्षेत्र। भूमध्य क्षेत्र जो है विश्व का फल उत्पादन क्षेत्र कहलाता है और यहाँ पर रसीले फल, नींबू और संतरा विश्व प्रसिद्ध है। अब हमारा प्रश्न संख्या इक्यावन, निम्नलिखित में से कौन जहाजों के नौकायान में सहायता करता है? पहला ऐसे क्षेत्र जहाँ गर्म और समुद्री हवाएं, गर्म समुद्री हवाएं और शीत समुद्री हवाएं मिलती है। मैंने कहा था ऐसे जो क्षेत्र हैं वो मत्स्यन के लिए उपयोगी है, मछली उत्पादन के लिए। और दूसरा है समुद्री धाराओं का क्षेत्र, तीसरा उच्च ज्वारीय क्षेत्र, चौथा है कम ज्वारीय क्षेत्र। तो यहाँ पे उच्च ज्वारीय क्षेत्र जो होते हैं वो जहाज के लिए अच्छे होते हैं। और पिछले पेपर में मैंने बताया था गर्म धारा और ठंडी धारा जहाँ पे मिलती है वो मत्स्यन के लिए अच्छे होते हैं। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है, पृथ्वी द्वारा प्रसारित रेडियो तरंगों को वापस पृथ्वी पर कौन परावर्तित करता है? आपको बताया गया था पिछले पेपर में कि आयन मंडल से ये सारा कार्य होता है। पहला यहाँ पे ऑप्शन समताप मंडल, दूसरा ताप मंडल, तीसरा वायुमंडल, चौथा मध्य मंडल। जो आयन मंडल है वो ताप मंडल की एक परत है, तो ध्यान रखिएगा आयन मंडल न होकर के वहाँ पे आपको ताप मंडल ऑप्शन में मिल सकता है। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है, पर्यावरण में संतुलन बिगड़ जाता है यदि पहला है जंगली जानवरों का विवेकहीन शिकार किया जाना निषेध होने पर। भाई ऐसा होने पर तो कुछ नहीं होगा, ठीक है, ये गलत है। पहला निर्वनीकरण तथा अपरदन चलता रहे। भाई निर्वनीकरण और अपरदन चलता रहेगा तो पक्की बात है पर्यावरण का संतुलन बिगड़ेगा, यही सही है। फिर भी देख सकते हैं प्रजातियों की सापेक्ष संख्या के साथ छेड़छाड़ न की जाए, भाई न की जाएगी तो पर्यावरण में संतुलन क्यों बिगड़ेगा। चौथा मानवीय गतिविधियां प्राकृतिक पर्यावास को संरक्षित करती रहे तब भी नहीं बिगड़ेगा संतुलन। तो संतुलन केवल यहीं बिगड़ेगा, निर्वनीकरण और अपरदन अगर चलता रहेगा तो पर्यावरण संतुलन बिगड़ जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अब हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प पोषणीय विकास का सिद्धांत नहीं है? पहला है पर्यावरण के प्रति व्यक्तिगत रवैये और व्यवहार में परिवर्तन, दूसरा मानव जीवन की गुणवत्ता में बढ़ोतरी, तीसरा प्राकृतिक संसाधनों का अधिकतम प्रयोग, चौथा जीवन के प्रत्येक प्रकार का सम्मान और उसकी देखभाल। तो इस पे अगर हम चर्चा करें तो प्राकृतिक संसाधनों का जब हम सतत पोषण करते रहेंगे और हमारी वर्तमान आवश्यकताओं के साथ साथ आने वाली पीढ़ियों के लिए भी संसाधन बचा रहे हैं तो हम लोग इसको ठीक कर सकते हैं। तो इस तरीके से जो पोषणीय विकास का सिद्धांत नहीं है, अगर अधिकतम प्रयोग कर डालेंगे तो अगली जनरेशन को कुछ नहीं मिलेगा। ठीक है, तो यही हमारा जो है नहीं है। ठीक है, शब्द नहीं को ध्यान में रखना है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है, दो शहर एन और एम ग्रीनविच रेखा के क्रमशः 15 डिग्री पूर्व और 15 डिग्री पश्चिम पर स्थित है। यानी ये ग्रीनविच रेखा है, एक ये पश्चिम है और एक ये पूर्व है। पप्पू आपको याद रहेगा। और यहाँ की जब हम बात करेंगे तो एक 15 डिग्री इधर है, दूसरा 15 डिग्री इधर है, यानी इन दोनों में टोटल कितने डिग्री का डिफरेंस है? 30 डिग्री का। और एक डिग्री में 4 मिनट का अंतर होता है। तो यहाँ पर हमारा कितने मिनट हो गए? 120 मिनट। और इसको हम छोटा करें तो ये हो जाएगा 2 घंटे। तो हमारा यहाँ पे सही जवाब होगा ऑप्शन 2। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है, न्यूनतम वेतन अधिनियम है। पहला, नियोगकर्ताओं को कर्मचारियों का न्यूनतम वेतन निश्चित करने की छूट देता है। दूसरा, संगठित क्षेत्र के केवल सरकारी कर्मचारियों के लिए। तीसरा, यह निश्चित करता है कि मजदूरों को न्यूनतम वेतन मिलना चाहिए। चौथा, ये निश्चित करता है कि वेतन एक निश्चित न्यूनतम से कम नहीं होना चाहिए, कि मिनिमम मजदूरी है उससे कम नहीं होना चाहिए। यही मिनिमम वेतन एक्ट है, सैलरी एक्ट। ठीक है, अगला चलते हैं। अब हमारा प्रश्न है कि संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत छुआछूत या अस्पृश्यता के कारण अयोग्यता को लागू करना कानून के अनुसार एक दंडनीय अपराध घोषित किया गया है। तो वो अस्पृश्यता का जो है वो है अनुच्छेद 17। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारा प्रश्न है, भारत में असमानता का मुख्य कारण है। पहला जाति, दूसरा लिंग, तीसरा गरीबी, चौथा धर्म। तो गरीबी सबसे बड़ा असमानता का कारण है। आज पेडागोगी के क्वेश्चन कम रहे क्योंकि 41 से लेकर 60 तक के पेडागोगी के क्वेश्चन उन्होंने दूसरे पेपर के टाइप कर दिए और यहाँ से पेडागोगी के क्वेश्चन गायब हो गए। तो अगले सेशन में पेडागोगी के क्वेश्चन ज़्यादा होंगे। अगले प्रश्न, अब हमारा प्रश्न संख्या 59, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। पहला ऑप्शन है शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 को निष्कासित करता है। दूसरा, न्यायपालिका को संसद द्वारा लागू कानून को निरस्त करने की शक्ति प्रदान करता है। तीसरा है, नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा करता है। और चौथा है, संविधान संशोधन द्वारा स्वयं को सुधारने के विषय में। देखो, जो संविधान का अनुच्छेद 32 है, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, मैंने आपसे पहले भी कहा था, जिसे बी आर अंबेडकर जी ने संविधान का हृदय कहा था, और ये जो है नागरिकों को उनके अपने मौलिक अधिकारों से सुरक्षा करता है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं और अंतिम प्रश्न की तरफ चलते हैं। अब हमारा प्रश्न है कि हिंदू उत्तराधिकार संशोधन अधिनियम 2005 के अनुसार निम्नलिखित में से क्या सत्य है? पहला है, पुत्र पुत्रियों और उनकी माताओं का पारिवारिक संपत्ति में बराबर हिस्सा होता है। दूसरा, आर्य समाज के अनुयायियों पर यह अधिनियम लागू नहीं होता है। तीसरा, परिवार के केवल पुत्रों अथवा पुरुष सदस्यों को ही पारिवारिक संपत्ति में अधिकार प्राप्त होता है। चौथा है, केवल पत्नी को अपने दिवंगत पति की संपत्ति में उत्तराधिकार होता है। अब क्या हो गया, जो संशोधन हुआ है उसके बाद पुत्र, पुत्री और उनकी माता का पारिवारिक संपत्ति में जो है बराबर अधिकार होता है। पहले होता था परिवार के केवल पुत्रों अथवा पुरुषों को ही पारिवारिक संपत्ति में अधिकार था, लेकिन 2005 के संशोधन के बाद पुत्र और पुत्रियों में बराबर का अधिकार हो गया। तब तक अगला आप जो एपिसोड अपना आएगा उसमें हम लोग पेडागोगी पे ज़्यादा बात करेंगे, क्योंकि 20 क्वेश्चन पेडागोगी के इससे रिप्लेस हो गए हैं, तो अगले क्वेश्चन में पेपर में अपने पेडागोगी के क्वेश्चन ज़्यादा होंगे। ठीक है, तब तक के लिए नमस्कार, फिर मिलेंगे अगले एपिसोड पे।